नमस्कार दोस्तों मैं हूँ स्विंति पार्टी आप देखरें अगरी किसान चैनल दोस्तों आज हम आए हैं लहुरा देमा के पसुनिवास अस्थल पर और इस पसुनिवास अस्थल की आज हम जाजा करेंगे देखेंगे पसुने क्या क्या सरकार की विवस्था है यहां पर सर दायोती बनती है इन सब पर बात पर हम चर्चा करेंगे तो इस जवाला तिरपाटी सर सर से आज हम बात करेंगे कि इस पर क्या होना चाहिए कि इसकी परकार की ब्योस्था अस्थल पर आप क्या कहना चाहेंगे कि सरकार की क्या ब्योस्था है हम लोग को क्या करना चाहिए इस स्लाटर हाउस में भेज दिये जाते थे, कट जाते थे और ये हमारी क्या जो है जनता की जिम्मेदारी है कि यहाँ पर जो भी सरकार की योजनाएं हैं यह पूरी नहीं है इसमें जनता की भी सहभागता जरूरी है अपने अपनी व्योस्था में लोगों को चाहिए ये जनवर हैं या जो भी सिष्टी में हैं वह हमारे साथ पूरक हैं इनके बिना हमारी सिष्टी अधूरी है इनका रहना जरूरी है इनका दूर, इनका मूत, इनका गोबर सब उपयोगी हैं तमाम ऐसे पदार्थ हैं जो हमारे लिए समस्या बन जाएगी इसको इखा करके फिट कर देते हैं उपयोगी बना देते हैं तो सरकार ने जो एक योजना बनाई यहां पर हाँ हमें मानते हैं कि वो कम है परियाप्त नहीं है लेकिन सरकार से भी निवेदन करेंगे कि अगर आपकी ब्योस्ताव में बन सके तो यहां कुछ और दें साथ ही साथ हम जनता से भी निवेदन करेंगे कि आप भी ऐसी योजना में जो अपनी सहभागता सुनिश्चित करें अपने पास से जो कुछ भी आप समू के रोप में बन सके आप करें आप कितने करमचारी काम करते हैं चार चार करमचारी अच्छेु सरकार कि द्वारा कितनी फंडिंग होती है सरकार कि यहां क्या-क्या व्योस्था है सरकार कि आप ब्यृस्था के वहां परpinरा प्याज़जा हृँ इसमें Houston फैक पर इसमिस भी आपर मतलब पानी शटा कर दिया गया वहां पर उनके खाने पीने की सब बैवस्था मतलब सरकार की बैवस्था जो भी थी उच्टीन सेट में करा दी गई और देखे पसु हैं जो भी सब बैठी हुए हैं खापी करके अहां पर एक पसु का एक दिन का 30 रुपया मिलता है जो कि यह जो है पसु आश्रे अस्थल है इसका लिमिट है पचास पसु का इसका मतलब एक पसु का एक दिन के 30 रुपया मिलता है जो कि पूरे मतलब महीने का हुआ 45,000 रुपया जो कि दो महीने तीन महीने पर पैसा आता है हर महीने पर पैसा आता भी नहीं है जो महीने तीन महीने पर मतलब जो भी उसका सरकार का कै कापिस्टी रहता है वो अपना बेद देता है मतलब उसमें हमको खिलाना है एक पच्छाया मतलब एक दिन में जी उस हिसाब से उसका कागज बनता है उसका सब कुछ मतलब ऊमल्लीटी सब पुरा होता है फिसनों कागज जाता है बलाग पर जमा होता है तब बलाक से फिन दुबारा रीटन पैसा आता है तो दोस्तों एक पस के उपर 30 रूपे की ब्योस्था है और इस पस निवास अस्थल की जो कैपिसिटी है वो 50 पस्था की है कभी जब पस जादा हो जाते हैं सरकार तो उतना ही फंडिंग करेगी जो जादा प अगल जितने भी पसाला है आप भी कम से कम एक टाली की व्योस्ता करें आप से अपील है हाज जोड कर अपिल है कि क्योंकि आप मरने से पहले पसदान करते हैं आप कुछ जीते जी पसदान कर दें को आपके लिए भी अच्छा काम रहेगा यह से जो पस हुए हमारे आपका स आमर्थ है उतना व्यवस्ता करके इस पस्ताला का जो आपके अगल बगल पस्ताला का विकास करें बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो आपको अच्छे लिए जरूर सियर करें चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू